bacteria के रिगार्डिंग आज अपन बात करेंगे। bacteria का सेल वॉल अपने देख लिया है। सेल वॉल bacteria का जो बना होता है वो होता है पेप्टाइडोग्लाइकेन का, और पेप्टाइडोग्लाइकेन जो है उसमें दो तरह के कंपोनेंट्स होते हैं, एक तो होता है पॉलीसेकेराइड्स और एक होते हैं एमिनो एसिड्स। ये दोनों ही अपने अभी इससे पहले वाले क्लास में डिस्कस कर लिया है। इसके अलावा अपने bacteria का जीनोफोर या न्यूक्लियोइड का भी डिस्कस कर लिया है। अपने कहा था कि bacteria का वो रीजन जहाँ पे उसका जेनेटिक मटेरियल आरएनए, डीएनए और उसका जो नॉन हिस्टोन और हिस्टोन प्रोटीन जहाँ मिलता है उसको अपने कहा था न्यूक्लियोइड या फिर जीनोफोर। ये भी अपने थोड़ा सा इससे पहले क्लास में डिस्कस कर लिया है। आज अपन बात करेंगे bacteria का Gram staining techniques के लिए। Gram staining, Gram staining technique कहिएगा, Gram staining technique. ये जो टेक्निक है ये स्टेनिंग का टेक्निक है और first given by, given by Christian Gram 1884। इसमें जो स्टेन यूज़ करते हैं, कलर जो यूज़ करते हैं, that is a crystal violet, crystal violet जो कि पर्पल कलर का या वॉलेट कलर का होता है। इसके अलावा इसमें एक फिक्सेटिव यूज़ करेंगे, फिक्सेटिव यूज़ करेंगे दैट इज आयोडीन सॉल्यूशन। वो इस कलर को या स्टेन को कुछ हद तक फिक्स करता है। ये जो Gram staining technique है it is said to be a differential technique. Differential technique, differential technique इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि ये इट डिफ्रेंशिएट बिटवीन bacteria, ये bacteria के अंदर या bacteria को दूसरे bacteria से डिफ्रेंशिएट करता है, इसलिए इसको डिफरेंशियल टेक्निक कहा जाता है। देखते हैं इसमें क्या प्रोसीजर होता है। प्रोसीजर में सबसे पहले हम bacteria का मटेरियल लेते हैं। bacteria का मटेरियल हो सकता है कि हम कोई सॉइल का सॉल्यूशन ले लिया जाए या फिर हम कर्ड दही को ले सकते हैं। तो उसके लिए क्या करते हैं, bacteria का मटेरियल लेके हम उसका एक स्मीयर बनाते हैं। First smear formation, smear फॉर्मेशन, स्मीयर बनाते हैं। स्मीयर का मतलब है कि स्लाइड के ऊपर bacteria को, bacteria का जो भी मटेरियल हमने लिया और उसके ऊपर एक स्लाइड की हेल्प से उसके ऊपर एक पतली सी झिल्ली बनाते हैं, फ्रेम बनाते हैं, that is said to be smear. ऐसा कहते हैं कि दूसरी स्लाइड जो है लगभग, अ, 45 डिग्री एंगल से इसका अगर हम इसको रब करें तो एक पतली सी फिल्म तैयार हो जाती है, said to be a bacterial smear. अब उसके ऊपर हम क्रिस्टल वॉलेट डालेंगे, ये क्रिस्टल वॉलेट ऐड करेंगे। जो क्रिस्टल वॉलेट है इसमें, अ, टू टू फाइव ड्रॉप सफिशिएंट होता है। इसके बाद में इसके ऊपर ये फिक्सेटिव यूज़ करेंगे, आयोडीन सॉल्यूशन। आयोडीन सॉल्यूशन इसको मैं ऐड करेंगे, फिक्सेटिव यूज़ करेंगे। इसमें भी ये आप to to five drop sufficient होता है। अब क्या करते हैं कि ये स्टैंड उसके लिए फिक्सेटिव थोड़ी देर के लिए रखते हैं और बाद में यदि लगता है कि इसमें कुछ स्टेन एक्स्ट्रा आ गया है तो हम इसके लिए एसीटोन, एसीटोन या फिर अल्कोहल से उसको वॉश कर देते हैं to remove extra stain, extra stain हटाने के लिए। और उसके बाद में माइक्रोस्कोप में देखते हैं, माइक्रोस्कोप, माइक्रोस्कोप में उसको देखते हैं। माइक्रोस्कोप में देखने पर हमें दो कंडीशन दिख सकती हैं, या तो वॉलेट कलर या purple colour, purple bacteria, bacteria seen दिख जाए या फिर bacteria not seen नहीं भी दिखें। दो बातें हो सकती हैं, या तो पर्पल कलर के bacteria दिखे वॉश करने के बाद या फिर नहीं दिखे। यदि bacteria पर्पल कलर के दिखते हैं it means ये bacteria gram positive हैं, और यदि नहीं दिख रहे हैं इसका मतलब ये gram negetive bacteria हैं। यानी gram positive bacteria को देखने के लिए हमने किसका यूज़ कर लिया है, क्रिस्टल वॉलेट, जिससे हम bacteria को देख पा रहे हैं। लेकिन अगर ये जो gram negetive bacteria है तो उसको अपन देख नहीं पाएंगे क्रिस्टल वॉलेट्स के स्टेन करने के बाद। तो क्या करते हैं, gram negetive को हम फिर दूसरे स्टेन से यूज़ करते हैं, स्टेन विथ सेफ्रेनिन, जो एक कॉमन स्टेन है, सेफ्रेनिन को यूज़ करेंगे। और उसके बाद में bacteria को हम वापस माइक्रोस्कोप में देखेंगे तो they are, uh, uh, seen as a red colour, red और pink colour, pink colour bacteria, bacteria scenes. इसका मतलब ये हुआ कि यदि हमें gram negetive bacteria को स्टेन करना है तो हमें उसके लिए सेफ्रेनिन यूज़ करना जरूरी होगा। देखते हैं क्या बात करिए, हम एक बात करते हैं simple gram staining technique, that is a technique use for, uh, bacterial stain और said to be a bacterial differentiation. First by crystal, uh, Chris, Christian Gram in nine, in 1884। Purple bacteria, sorry purple colour या वॉलेट कलर का स्टेन यूज करते हैं, it is a crystal violet. इसमें फिक्सिटी यूज करते हैं, that is a iodine solution. तो यहाँ पे दो टर्म अब यहाँ पे मिल गए हैं, gram positive और gram negetive bacteria. Gram positive and gram negetive bacteria. हम कुछ डिफरेंस देखते हैं gram positive में और gram negetive bacteria में। कुछ डिफरेंस हैं कॉमन से। Difference between gram negative and gram positive bacteria. Gram positive bacteria having peptidoglycan, peptidoglycan about 70 to 80% in their cell wall. उसके सेल वॉल में, अ, पेप्टाइडोग्लाइकेन का जो परसेंटेज है वो लगभग 70 से 80% होगा, whereas in gram negetive जो पेप्टाइडोग्लाइकेन का परसेंटेज है which is about 20 to 30% only. इसमें जो है पेप्टाइडोग्लाइकेन का परसेंटेज कम होता है। Gram negetive positive bacteria की सेल वॉल जो होती हैं सिंगल लेयर वॉल होती हैं, whereas gram negative bacteria is a double, double layer wall. इसमें डबल लेयर होती हैं। ये जो वॉल होती हैं ड-, सिंगल लेयर के साथ साथ स्ट्रेट भी होती हैं। स्ट्रेट का मतलब इस तरह से एकदम स्ट्रेट वॉल, स्ट्रेट वॉल, यहाँ स्ट्रेट वॉल की बात करते हैं। यहाँ पे ये वेवी होती हैं, वेवी वॉल, इस तरह की वॉल जो है वो वेवी होगी cell wall. Gram positive bacteria के अंदर जो लाइपोपॉलीसैकेराइड, लाइपोपॉलीसैकेराइड जो है ये एब्सेंट होता है, whereas in gram negative bacteria they are present. Lipopolysaccharide cell wall को, सेल वॉल का कंपोनेंट्स है। यहाँ पे पोरिन्स इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पोरिन्स नहीं पाए जाते, whereas porins are common in gram negative bacteria. Pili या फिर fimbriae are usually less common या less common means absent, commonly, commonly present, इसमें ये मिलते हैं।
कैप्सूल की बात करें, capsule is also less common in gram positive bacteria, whereas capsule is commonly present, commonly present in gram negetive bacteria. Mesosome की बात करें, mesosome is absent in, sorry, present in gram positive bacteria और here absent in, absent usually. जो ग्राम bacteria का फ्लैजिला होता है, फ्लैजिला का जो बेसल बॉडी होता है, तो basal body have, basal body have, have two rings. इसके बेसल बॉडी में दो रिंग होती हैं, whereas in gram negetive bacteria have four rings in their basal body. Basal body में चार रिंग होती हैं, चार वलय होती हैं। Gram positive bacteria जो होते हैं वो they are less pathogenic, less pathogenic मतलब ये है कि ये कम डिजीज़ कॉज करते हैं, और they are ये यूजुअली, यूजुअली पैथोजेनिक मतलब ये ज़्यादा डिजीज़ कॉजिंग होते हैं, इससे ज़्यादा रोग होते हैं। तो क्या बात करी देखिए वापस Gram positive और gram negetive में, ग्राम धनात्मक ग्राम ऋणात्मक जीवाणु में डिफरेंस। Gram positive bacteria जो होते हैं उसके कोशिका भित्ति के अंदर पेप्टिडोग्लाइकेन का जो अंश होता है वो 70 से 80% होता है, जबकि, अ, ग्राम ऋणात्मक जीवाणु में पेप्टिडोग्लाइकेन का अंश 20 से 30% ही होता है। ग्राम धनात्मक जीवाणु कोशिका भित्ति एक परत की होती है और इसमें जो है वो दो परतें पाई जाती हैं। ये अपने पहले बात भी करी है। ग्राम धनात्मक जीवाणुओं की कोशिका भित्ति सीधी होती है, जबकि इनकी जो है वो एक लहरदार कोशिका भित्ति होती है। इनके अंदर लाइपोपॉलीसेकेराइड अनुपस्थित, जबकि इनके अंदर उपस्थित होता है। अ, ग्राम ऋणात्मक, ग्राम धनात्मक जीवाणुओं के बाहर पोरिन्स नहीं पाए जाते, जबकि इनकी कोशिका भित्ति में पोरिन्स पाए जाते हैं, जो कि, अ, जीवाणु भोजियों के जुड़ने का स्थल माने जाते हैं। इनके अंदर फिम्ब्री या फिर पिल्लाई नहीं पाई जाती, जबकि इनके अंदर कॉमनली उपस्थित रहती हैं ग्राम ऋणात्मक जीवाणुओं में। कैप्सूल यहाँ नहीं होता है, इनके अंदर, अ, कैप्सूल जो है वो कॉमनली उपस्थित रहता है। मेसोसोम यहाँ पे उपस्थित, यहाँ पे यूजुअली कम पाया जाता है। इसके अलावा जो, अ, इसका, अ, कशाब यानी फ्लैजिला होता है, उनके जो बेसल काय के अंदर दो वलय पाई जाती हैं, इनके ग्राम ऋणात्मक जीवाणुओं के बेसल काय में चार रिंग या चार वलय पाई जाती हैं। ये जो है कम रोगकारी होते हैं, जबकि ये अधिकतर रोगकारी जीवाणु होते हैं जो कि ग्राम ऋणात्मक होते हैं।
इसके अलावा हम एक दो एग्जाम्पल देखते हैं ग्राम ऋणात्मक जीवाणुओं के और ग्राम धनात्मक जीवाणुओं के, जैसे कि bacillus bacteria. Bacillus bacteria gram धनात्मक जीवाणु है। जैसे कि एक इसमें बात करें तो ई कोलाई, ई कोलाई एक ग्राम ऋणात्मक, इसमें और अगर एग्जाम्पल करें तो विब्रियो भी ग्राम ऋणात्मक है। स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस ग्राम धनात्मक जीवाणु है। ठीक है, एक छोटा सा पॉइंट और ले लेते हैं bacteria का ही, लेते हैं मीजोसोम। मीजोसोम कॉमन है bacteria में। मीजोसोम क्या है? मीजोसोम जो bacteria का सेल होता है उसके अंदर उसकी जो मेम्ब्रेन है वो यहाँ पे एक फोल्डेड मिलती है जिन्हें कहा जाता है मीजोसोम। तो मीजोसोम is infolding, अंदर की तरफ मुड़ी हुई, infolding, infolding and villiform, villiform cell membrane in bacteria. Villiform, villi जैसी अंदर की तरफ मुड़ी हुई वो जो कि वो सेल मेम्ब्रेन है वो मीजोसोम कहलाता है। मीजोसोम bacteria के दो हैं, हैं, एक है सेप्टल मीजोसोम, सेप्टल मीजोसोम और दूसरा जो है वो है लेटरल मीजोसोम, लेटरल मीजोसोम। दो तरह के मीजोसोम हैं। सेप्टल मीजोसोम जो है वो क्या करता है कि यहाँ जो उसका जेनेटिक मटेरियल है उसको कनेक्ट करता है। It connect, it connect, connect cell membrane with, with, with genophore, ये जीनोफोर को कनेक्ट करता है। ठीक है, जबकि ये क्या करता है, आ, ये bacteria it provide, provide respiratory, provide site for, provide site for respiratory enzyme, respiratory enzyme का स्थल जो है ये उपस्थित, स्थल प्रदान कराते हैं ताकि रेस्पिरेशन हो। और इसका काम जो है which is analogous to, analogous to eukaryotic mitochondria, ये यूकैरियोट के माइटोकॉन्ड्रिया के एनालोगस काम करता है, इसलिए इसको यानी लेटरल मीजोम को said to be a chondriosome, sorry chondroids, chondroids, इसलिए इन्हें कॉन्ड्रियोइड्स भी कहा जाता है। इसके अलावा ये वाला जो सेप्टल मीजोम है help in septa formation, septa का फॉर्मेशन में हेल्प करता है, means septa means wall formation, septa formation and, and DNA replication, DNA के प्रतिलिपिकरण में भी ये मदद करता है। ये जो यहाँ पे जब bacteria का सेल डिवाइड होगा तो यहाँ सेप्टा बनेगा और जिसकी वजह से ये एक दो डॉटर सेल्स बन जाएगी। देखिए यहाँ एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि लेटरल मीजोम जो है, अ, क्या होता है कि bacteria के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता, इसके बावजूद भी bacteria के अंदर रेस्पिरेटरी एंजाइम्स होते हैं। ध्यान रहे यूकैरियोट्स में रेस्पिरेटरी एंजाइम्स का साइट होता है माइटोकॉन्ड्रिया, लेकिन यहाँ माइटोकॉन्ड्रिया नहीं है बट एंजाइम्स हैं। तो वो एंजाइम्स कहाँ मिलेंगे? मीजोम के ऊपर, और मीजोम के ऊपर काम वही करेगा, इसलिए कह रहे, अ, कह रहे हैं अपन एनालोगस टू यूकैरियोटिक माइटोकॉन्ड्रिया, इसलिए इसको लेटरल मीजोम को क्या कह रहे हैं? कॉन्ड्रियोइड्स।